हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, जोहार सभी को। तो मैं आज देखिए कहाँ पे खड़ा हूँ, ये है एरिया cubbonpark का। और आज से 30 साल पहले यहाँ पे एक फिल्म की शूटिंग हुई थी जो कि था coolie no 1। उसका गाना था तेरी नानी मरी तो मैं क्या करूँ, बच्चे बच्चे के मुँह में था, मैं तो रास्ते से जा रहा था, मैं तो भेलपूरी खा रहा था। और एक गाने को शूटिंग किया गया था यहाँ पे 40 साल पहले, जो ओरिजिनल coolie मूवी जो amitabhbachchan का था, जो गाना था Accident ho gaya rabba rabba. तो देखिए यहाँ पर जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये वही रोड है। अभी हालांकि 30-40 साल हो गए तो पूरा रोड बदल गया, दोनों साइड स्ट्रीट लाइट था और यहाँ पे ठेला लगा हुआ था बहुत सारा। और यहाँ पे फिल्माया गया था कि मैं तो रास्ते से जा रहा था, मैं तो भेलपूरी खा रहा था। और ये जो लाइब्रेरी है, ये लाइब्रेरी का सीन था। और किस तरफ से था पार्ट उस गाने में मैं आपको दिखाऊंगा। कुछ हिस्सा यहाँ का था, मैक्सिमम हिस्सा यहाँ का था, कुछ हिस्सा आपका जो है विधानसभा का था, और कुछ बेंगलोर पैलेस का था, और कुछ एजी ऑफिस जो कर्नाटका है उसके सामने का था। तो मैं दिखाऊंगा आपको आगे चल के। और उस गाने में इस गार्डन को भी दिखाया गया है। और अभी ये फुल रोज़ गार्डन हो गया है। इसमें देखिए तरह तरह के रोज़ लगे हुए हैं। आप अगर गाने को अच्छी तरह से देखेंगे तो यही सब ग्रिल था। ये साइड साइड जो ग्रिल है, ये ग्रिल दिखेगा आपको, ठीक है। और ये गार्डन दिखेगा। ये गार्डन के किनारे में जो है पूरा डांस किया गया है। और जो लास्ट का सीन है जहाँ पर एक आदमी गिरता है, वो चौराहा दिखाऊंगा, जो कि जस्ट ये जो लाइब्रेरी है इसके जस्ट पीछे साइड में वो फिल्माया गया था। मैं अभी आपको आगे चल के दिखाता हूँ। ये कर्नाटका स्टेट का लाइब्रेरी है, गवर्नमेंट का लाइब्रेरी है। इसके जस्ट पीछे में वो सीन फिल्माया गया था। और कुछ विधानसभा का भी है, मैं वहाँ का भी दिखाऊंगा सीन आप लोग को। हालांकि 30 साल से ऊपर हो गया तो बहुत सारा जो है बदल गया यहाँ का नक्शा, लेकिन अगर आप गौर से देखेंगे गाने को तो यहीं का जो है वो सीन था। तो यहाँ पर coolie no 1 का गाना और Accident ho gaya rabba rabba, coolie जो 1983 में रिलीज हुआ था उसका यहाँ पे फिल्माया गया था। और coolie का जो कुछ पार्ट है वो हाई कोर्ट के पास जो है फिल्माया गया है, हाई कोर्ट के पीछे, और विधानसभा के पास भी। विधानसभा का मैं पार्ट कुछ दिखा सकता हूँ। और बेंगलोर पैलेस भी यहाँ से थोड़ा दूर है। तो ये जो मेन पार्ट था जिस रोड पे coolie no 1 का गाना शूट हुआ था, उसको मैं यहाँ दिखा रहा हूँ आप लोगों को।
तो फ्रेंड्स, मैं एक और लोकेशन खोजते खोजते यहाँ तक पहुँच गया हूँ, जो कि गाना था ना, Accident हो गया रब्बा रब्बा, तो मुझे वो प्लेस दिख गया है। आप लोग वो गाना देख के बताएंगे क्या ये वही प्लेस है। हालांकि मेरे एक फ्रेंड ने बताया था, तो उसके कहने पर ही मैं ढूंढते ढूंढते आया हूँ। ये बहुत बड़ा cubbonpark है, बहुत बड़ा, देखिए बहुत बड़ा, चारों तरफ पेड़ ही पेड़ है। और मुझे वो दिख रहा है वो वहाँ पे, वो अभी जाके देखते हैं करीब से। तो यही वो बैंड स्टैंड है। आप जब देखेंगे वो गाना Accident हो गया रब्बा रब्बा, तो amitabhbachchan का यहीं पर वो सीन है, आप देख सकते हैं। यही वो बैंड स्टैंड है। दोनों जवानी के मस्ती में चूर, Accident हो गया रब्बा रब्बा, Alla Rakkha. तो इसको हम करीब से आके देख रहे हैं, तो देखिए यहाँ पे गाना बजाना होता था, टीपू सुल्तान के समय में होगा शायद, लेकिन अभी भी होता है यहाँ पे लाइटिंग वगैरह भी। अब बहुत अच्छा पार्क बना हुआ है चारों तरफ। देखिए हम थोड़ा और इसको करीब जाके देखते हैं। तो यहीं पे वो गाना शूटिंग हुआ था। देखिए Accident हो गया रब्बा रब्बा, लेकिन बाहर से आपको समझ में आएगा, अंदर से तो समझ में नहीं आएगा। ये बाहर से जो बोर्ड लगा है इसमें आप देख सकते हैं। और ये बहुत ही अच्छा पार्क है cubbonpark. और सामने देखिए क्या है, हाई कोर्ट ऑफ कर्नाटका, ठीक है, हाई कोर्ट ऑफ कर्नाटका है सामने में। और देखिए फूलों का शहर, ये एक और वीडियो में मैं दिखाया था कितना अच्छा अच्छा फूल है यहाँ। जो है ना, ये फूल bangalore का पूरा शोभा बढ़ा देता है। तो cubbonpark bangalore का इतना बड़ा पार्क है कि मैं पहले भी वीडियो में बोला था कि एक दिन में कवर करना बहुत मुश्किल है। अभी शायद मैं उसी कॉर्नर पे हूँ जहाँ पर कि एक पार्क है, जहाँ पे टॉय ट्रेन, बोटिंग वगैरह सब कुछ है। किसी और दिन मैं वहाँ दिखाऊंगा। आज एक्चुअली मेरा मकसद था कि ये शूटिंग जहाँ पे हुआ है उसको दिखाना था आप लोग को। तो एक जो coolie no 1 था उसका 30 साल हो गया, और coolie फिल्म 40 साल से पहले उसका यहाँ पे शूटिंग हुआ था। तो यही वो पार्क है जहाँ पे पूरा शूटिंग हुआ था। इधर कोर्ट है, और coolie no 1 का जो गाना था तुझको मिर्ची लगी तो मैं क्या करूं, तो वो ये विधानसभा का कुछ सीन था, जो कि विधानसभा के वो पीछे तरफ का सीन है। हालांकि इधर से घूम के जाना थोड़ा मुश्किल है, बहुत ज़्यादा लंबा दूर हो जाएगा और बहुत कड़ी धूप है। तो आगे से आप देख सकते हैं ये जो दिख रहा है ना बनावट, सारा वही था। तो फ्रेंड्स ये है वो फ्रंट एरिया, लेकिन अभी यहाँ से कुछ नहीं दिख रहा क्योंकि 30 साल हो गया है और बहुत सारा ग्रिल लगा दिया है, क्योंकि अब नॉर्मली यहाँ से जा नहीं सकते हैं। और बहुत सारा पेड़ भी हो गया है, तो यहाँ से दिखाना मुश्किल है। तो देख लीजिए यही वो एरिया था जहाँ पे वो गाना का शूटिंग हुआ था। तो ये वो सारा एरिया है जिसमें शूटिंग हुआ था तुझको मिर्ची लगी तो मैं क्या करूँ। लेकिन अभी जो है बड़ा बड़ा ग्रिल लगा दिया है। पहले विधानसभा में घेराव भी नहीं था, उसके द्वार तक कोई भी पहुँच सकते थे और ठेला भी लगा हुआ रहता था, लेकिन अभी नहीं है कुछ भी। लेकिन देखिए अभी कितना सिक्योरिटी है।
I'm overheated.